शत्रु का मुकाबला करने के सिवाई शौर्य पूर्ण कारियों के लिए शौर्य चक्र श्रीकुलदीब सिंग चाहर उपकमांडेंट 182 बटालियन केंद्रो रिजर्फ पुलीस बल 26 अगस 2017 को लगभग प्रातह चार बजे तीन आतंगवादी जिला पुलिस लाइन पुलवामा जम्मो एवं कश्मीर में चुपके से प्रवेश कर गए केंद्रो रिजर्फ पुलिस बल की बहादर और सतर्क टुकडी ने उनका सामना किया और पराक्रमी रूप से जवाबी कारवाई करके उन्हें लक्ष करने में विफल कर दिया उसके बाद आतंगवादी बैरिक के सामने स्थित अवासिय कौटरों के दिशा में भाग गए स्थिती का जायजा लेते हुए श्रीकुलदीब सिंग चाहर और त्वरित कारवाई दल ने चुनौती पूर्ण कारे संभालने का निर्णे लिया और अधिकांश निवासियों को सुरक्षित बचा लिया तता भी ऐसे ब्लॉक जहां पर आतंगवादियों ने अपना मोर्चा ले रखा था वहां के निवासियों को अब भी सुरक्षित बचाया जाना था इस कारे को अंजाम देने के लिए श्रीकुलदीब सिंग चाहर और हैट कॉंस्टेबल धनावडे रविंद्र बब्बन अपने दल के साथ भवन के अंदर आतंगवादियों की तलाशी के लिए घूमते रहे जब दोनों आगे बढ़ रहे थे उसी दोरान आतंगवादियों ने उनकी और गोलियों की बोच्छार कर दी दोनों उस आतंगवादि को मार गिराने के लिए आगे बढ़ते रहे जो बार बार अपनी स्थिती को बदल रहा था घातक गोलियां हेट कॉंस्टेबल धनावडे रविंद्र बबबन को लगी आतंगवादि के स्थान बदलने से पहले ही दोनों ने उसे गोली मार कर गंभी रूप से खायल कर दिया गंभी रूप से जखमी होने पर आतंगवादी ने हताशा में उनके आगे बढ़ने में बाधाड डालने के लिए उन पर ग्रेनेट दाग दी और स्वेम सीडियों के नीचे छिप गया इसी दौरान हेट कॉंस्टेबल धनावडे रविंद्र बब्बन की स्थिती बिगड रही थी अपने आपको गंभी जोखिम में डालते हुए श्रीकुलदीब सिंग चाहर ने उनको वहां से सुरक्षित निकाल लिया लगभग 20 घंटों के अथक प्रयास के पश्चात जवानों ने भीशिन गोली बारी में सभी आतंगवादियों को मार गिराने में सफलता हासिल की श्रीकुलदीब सिंग चाहर ने सनिकट मृत्यू के सामने शौर्य और अदम्य साहस का परिचह दिया श्रीकुलदीब सिंग चाहर ओपकमांदेंट